दिली में तो हालात काफे जादा खराब हो गए हैं दिली के खराब हालात के बीच गृह मंत्री आमिच्छा खुद आक्टिव हो गए हैं और उन्होंने चछत्तिस घंटे के अंदर तीन बैठके की हैं मुक्के मंत्री अर्विन केजरिवाल से तो मिले ही हैं इसके साथ आपको बता दें कि इसके साथ साथ वो राज़पाल से भी उपराज़पाल से भी मिले और लगातार वो एहम बैठके कर रहे हैं दिल्ली कोरोना संकट पर एक्शन में गृह मंत्री 36 घंटे में अमिच्छा की तीसरी बैठक 20 जून से हर रोज दिल्ली में होंगे 18,000 राज़धानी दिल्ली में कोरोना के बढ़ते प्रकोप पर काबू पाने के लिए मोधी सरकार फुल एक्शन में नजर आ रही है गृह मंत्री अमिच्छा ताबड़तोर मीटिंग कर कोरोना को पस्त करनी की रणनीती बना रहे है आज गृह मंत्री ने दिल्ली में कोरोना के हालात को देखते हुए औल पार्टी मीटिंग बुलाई जिसमें बीजेपी, कॉंग्रेस आमादिपाटी और बीएसपी के परतिनिद्यों ने हिस्सा लिया बैठक में कोरोना को लेकर उठा जा रहे फैसलों और सरकार के एक्षन प्लान पर चर्चा हुए तो वहीं विपक्षी नेताओं की भी राइप पुछी गई इसके साथ ही ये भी फैसला हुआ कि अब दिल्ली में कोरोना टेस्टिंग की संख्या दोगुनी की जाएगी 20 जून से हर रोज दिल्ली में 18,000 टेस्ट होंगे दिल्ली में कोरोना मरीजों के लिए एक्स्ट्रा बेट की वेवस्ता की जाएगी रेलवे की ओर से 500 असिलोइशन कोच दिये जाएगे हर घर का हिल्थ सर्वे होगा हाला से निपटने के लिए केंद्र की ओर से 5 तेस्टरार आईयस अफसर दिये जाएगे इससे पहले रवीवार को भी अमिश्या ने मुख्यमंदरी अर्विंद केजरिवाल और एलजी अनील बैजल समेथ एमसीडी के सभी मेयरों के साथ बैच हकी थी दरसल दिल्ली के अस्तर पर ये गंबीरता इसलिए भी है क्योंकि कोरोना के 24 घंटों का आकड़ा डराने वाला है 24 घंटों का आकड़ा 2000 के पार पहुंच चुका है दिल्ली में कोरोना संक्रमन के कुल मामले 41,182 के पार पहुंच चुके है पिछले 24 घंटे में 200 से ज़्यादा नए मामले सामने आए इस दौरान कोरोना के 7,353 टेस्ट हुए जिन में से 2,224 सेंपल कोरोना पॉजिटिव पाये गए 24 घंटे में दिल्ली में कोरोना वाइरस से 56 लोगों की मात हुई है इसके साथ ही मरने मालों की संख्या विवढ़कर 1327 पहुच गई है दिल्ली में कोरोना की बढ़ती रफ्तार को ठामने के लिए ग्री मंतरी अमित शाह ने सभी से एक जुठ होकर काम करने का आहवान किया है अगर कोरोना से लड़ने का यही जजबा कायम रहा तो निश्य तोर पर जीते की दिल्ली हारेगा कोरोना टीम निजनेशन